Okay, so good evening and welcome to the first lecture of Forces and Laws of Motion. देखो वही मैं कह रहा हूँ, उस ऐप को अनइंस्टॉल करके रीइंस्टॉल कीजिए। हाँ, वो कभी-कभी हो जाता है, कभी-कभी सर्वर का इशू हो जाता है, कभी-कभी सर्वर का भी इशू आ जाता है। ठीक है, पहले आप ऐसे ही एक बार चेक कीजिएगा, लॉगिन करके चेक कीजिएगा, देखिए आ रहा है कि नहीं आ रहा है। क्योंकि मैं वही बता रहा हूँ ना, मैं, मेरा तो रोज़ाना होता है, ठीक है, लैपटॉप पे रोज़ाना मुझे लॉगिन करना होता है, क्योंकि मो-, मोबाइल पे भी देखता हूँ, क्लासेस लेने के बाद उसको मोबाइल में लॉगिन कर लेता हूँ। ठीक है, वालेकुम अस्सलाम। तो चलिए सेकेंड चैप्टर है Forces and Laws of Motion. क्योंकि देखो पहला चैप्टर जो हम लोगों ने स्टडी किया था, जो हमारा चैप्टर था मोशन, उसमें हम लोगों ने ये स्टडी किया था कि भाई मोशन होता क्या है, ठीक है, और फिर उसमें हमने ये देखा था कि कितने टाइप के मोशन होता है, यूनिफॉर्म मोशन होगा, नॉन यूनिफॉर्म मोशन हो गया। कुछ फिजिकल क्वांटिटीज के बारे में स्टडी किया related to motion, that is distance, displacement, acceleration, velocity. ठीक है, इस चैप्टर में उसी के आगे बात होगी कि जो ये मोशन हो रहा है, क्योंकि हमने स्टडी किया था मोशन कब होता है, जब बॉडी अपने पोजीशन को चेंज करे, यानी एक इनिशियल पोजीशन से वो अपनी पोजीशन को जब चेंज करेगी तब आप कह सकते हैं कि बॉडी मूव कर रही है, मोशन में है, स्टेट ऑफ रेस्ट से हट चुकी है। ठीक है, बात समझ में आ रही? तो इस चैप्टर में उसी के आगे बात होगी कि ये जो मोशन है बेसिकली, ये what is the cause of it, हो कैसे रहा है, पोजीशन कैसे चेंज कर रही है। यहाँ पे अब कैसे पे बात होगी, वहां पे पहले चैप्टर में बात हुई मोशन है क्या, अब इस चैप्टर में बात होगी कि मोशन कैसे हो रहा है, पोजीशन कैसे चेंज हो रही है, स्पीड कैसे चेंज हो रही है, वेलोसिटी कैसे चेंज हो रही है, एक्सेलरेशन कैसे चेंज हो रहा है, इस कैसे पे बात होगी। ठीक है, कि टाइम के साथ साथ अगर पोजीशन चेंज हो रही है तो कैसे हो पा रही है, ये सब हम इसमें स्टडी करें। जैसे अब मान लीजिए एक क्रिकेट बैट है, ठीक है, आप क्रिकेट खेल रहे हैं और उससे आपने बॉल को हिट किया, या आप बहुत अच्छे फुटबॉलर हैं, आपने अपने पैर से बॉल को हिट किया, तो आप ऑब्जर्व करते होंगे कि वो बॉल जो है वो कॉन्टिन्यूसली नहीं चल रहा है, ठीक है, वो कॉन्टिन्यूसली मूव नहीं कर रहा है, वो थोड़ी देर बाद जो है जाके रुक जाता है। It comes to rest after some time, ठीक है। तो यहाँ पे यही चीज एक समझ में आई कि जो स्टेट ऑफ रेस्ट होता है that is the natural state of an object, ठीक है, यानी कि हर ऑब्जेक्ट जो है वो रेस्ट स्टेट में आना चाहिए and motion is not the natural state, क्योंकि अगर नेचुरल स्टेट होता तो बॉडी हमेशा मूव करती रहती है, रुकती ही नहीं। बात समझ में आ रही है? तो यहाँ पे वही चीज है कि अगर हम मोशन को देखेंगे और ये देखेंगे बॉडी मूव कर रही है या रेस्ट में है, तो हमें यहां से ये पता चलेगा। और यही चीज जो न्यूटन थे, ठीक है, गैलीली थे, उनको यही चीज जो गैलीलियो गैलीली बहुत ज्यादा इंप्रेस की और फिर उसके बाद आगे की बात हुई, ठीक है। तो इस चैप्टर में जो हम कैसे पे बात करेंगे तो वो कैसे क्यों हो रहा है, मोशन में ऑब्जेक्ट क्यों है, रेस्ट से मोशन में क्यों आ रहा है, मोशन से रेस्ट में क्यों आ रहा है, स्पीड क्यों चेंज कर रही है, तो ये जो वजह है, ये जो आंसर है वो इस चैप्टर के जो पहला पार्ट है that is Forces, उसमें इसका आंसर छुपा हुआ। तो हम जो स्टार्ट करेंगे वो स्टार्ट करेंगे कि What is force, ठीक है, What is force, ठीक है, force क्या है बेसिकली आप लोगों ने एट्थ क्लास में भी स्टडी किया है, ठीक है। तो force, क्योंकि हम ये जानते हैं कि we can not see force, we can not taste force, we can not touch force, but we can feel or see the effect of force. एक तो पहली चीज हमें ये समझ में आनी है कि हमें force नहीं दिखता, और एक क्लास में हमने स्टडी किया पुश और पुल बेसिकली, ठीक है। तो ये जो पुश या पुल है बेसिकली वो force है, उसी चीज को लेते हैं शुरू में। अब पुश और पुल ये force है। अब यहां पे ये पेन का होल्डर रखा है, अभी ये नीचे रखा हुआ है, मैंने इसको यहां पे उठा लिया। कैसे उठाया? मैंने इसको पुल किया, ठीक है। तो वो जो चीज है जो इसके पोजीशन को चेंज करा पा रही है, तो बेसिकली मैंने यहाँ पे क्या लगाया, force लगाया, यानी force ये चेंज प्रोड्यूस कर रहा है।
बात जो दिमाग में बैठानी है वो क्या बैठानी है, जो force है बेसिकली यहाँ पे वो ये चेंज प्रोड्यूस कर रहा है। इसके बॉडी की पोजीशन चेंज हुई, देखो यहाँ से अब वो यहाँ पे आ रही है, बॉडी की पोजीशन चेंज हो रही है, ठीक है। तो ये पोजीशन क्यों चेंज हो पा रही है, क्योंकि मैं इस पे एक पुल लगा रहा हूँ, ठीक है। तो ये जो मैं पुल लगा रहा हूँ, जो ये कर रहा हूँ बेसिकली, तो वो जो हिडन चीज है जो हमें दिख नहीं रही है, सिर्फ उसका जो इफेक्ट दिख रहा है कि वो ये कवर जो है पेन का वो यहाँ से यहाँ आ गया। This is what the effect of force. यहाँ पे इफेक्ट ऑफ force क्या है, बॉडी की पोजीशन चेंज हो रही है। अभी ये क्या कर रहा है, अभी ये मूव कर रहा है। अब देखो तेज हो गया, देखो स्पीड कम है, अब तेज हो गई। तो ऐसा क्यों हो रहा है कि वही मेरा हाथ है, वही मैं हूं और यही कवर है, लेकिन अभी इसकी स्पीड कम है, लेकिन एक सेकंड के बाद इसकी स्पीड क्या और ही बढ़ जाए। तो यहां पे इफेक्ट ऑफ force हमें क्या दिखाई दे रहा है, इफेक्ट ऑफ force दिखाई दे रहा है in the form of, in the form of change in speed, ठीक है। तो वो जो इफेक्ट प्रोड्यूस हो रहा है, जिसकी वजह से हो रहा है, वो चीज force है, ठीक है। सो अगर हमें डिफाइन करना हो तो हम क्या करेंगे, अ पुश और pull which changes the state of rest or state of motion or speed or direction or shape of an object is called force. उसको हम क्या बोलेंगे, that is called what, the force, ठीक है। तो देखो force यही करता है, स्टेट ऑफ रेस्ट बॉडी का चेंज हो रहा है, रेस्ट से मोशन में आ रहा है, स्टेट ऑफ मोशन चेंज हो रहा है, मोशन से रेस्ट में आ रहा है, ब्रेक लगा रेस्ट में आ गया, ठीक है। स्पीड में चेंज आ रही, डायरेक्शन, बॉलर ने बॉल किया, बैट्समैन ने छक्का लगाया, डायरेक्शन ही चेंज हो गई बॉल की, ठीक है। शेप, ये देखो अब ये इसका एक शेप है, अब शेप चेंज हो गया, सी दिस, ठीक है, so this is what force जो कि ये इफेक्ट प्रोड्यूस कर रहा है। ये सब क्या है? These are the effect of forces, these are the effect of forces. बात समझ में आ रही है? What was that? A cloth. <laughs> बात समझ में आ गई? Is for touch force, you can not touch force. Force तो बस एक एफर्ट है, एक एक्सटर्नल एफर्ट है। ठीक है, आगे बढ़ा जाए। ठीक है, अब आते हैं next, that is balanced and unbalanced forces. Balanced and unbalanced forces. अब देखो, ये जो चीज डिसाइड होगी बैलेंस है या Unbalanced Force है, वो डिसाइड होगी कि नेट force ऑब्जेक्ट पे क्या लगता है। अब जब हम नेट force की बात करेंगे, अब आप कहेंगे कि भाई नेट force का क्या मतलब, अब यहाँ पे मैंने ये ऑब्जेक्ट है ये पकड़ा हुआ है, मैं तो force लगा रहा हूँ, तो यहाँ पे नेट force का क्या मतलब, भाई एक ही force लग रहा है वही force है। नहीं, ऐसा नहीं है। ठीक है, किसी भी ऑब्जेक्ट पे सिर्फ एक ही force नहीं लगता है, बात समझ में, क्योंकि ये टॉपिक बहुत इंपॉर्टेंट है, ये कॉन्सेप्ट बहुत इंपॉर्टेंट है, क्योंकि यहीं से बात अब शुरू होगी। ठीक है, तो नेट force का मतलब ये हो गया कि रिजल्टेंट force, जितने भी Forces लग रहे हैं उस ऑब्जेक्ट पे, सबका रिजल्टेंट, सबका रिजल्टेंट। जैसे अब मान लीजिए इधर से मैं 10 न्यूटन लगा, ठीक है, एक और 10 न्यूटन लग रहा है, और इधर से मैं 5 न्यूटन लगा रहा हूं, कोई दूसरा बंदा है जो 5 न्यूटन लगा रहा है। तो बेसिकली इस वक्त इसमें तीन Forces लग रहे हैं, तो ये तीनों Forces मिलके अपना एक इफेक्ट प्रोड्यूस करेंगे। अब वो किधर जाएगा, अब वो डिपेंड करेगा कि देखो जब अपोजिट डायरेक्शन होगा तो हम क्या करेंगे, सब्ट्रैक्ट। जब सेम डायरेक्शन होगा लाइक दिस तो हम क्या करेंगे, ऐड। तो यहाँ पे 10 और 10 न्यूटन कितना है, 20 न्यूटन इधर की तरफ और 5 न्यूटन इधर की तरफ, means 20 newton minus 5 newton is equal to 15 newton. That means resultant जो है 15 न्यूटन लेफ्ट साइड में लग रहा है, यानी लेफ्ट साइड में आपका 15 न्यूटन लग रहा है। तो इसका मतलब क्या होगा, अब जो इफेक्ट प्रोड्यूस होगा, भाई लोग, सॉरी राइट साइड में, my mistake, right side, sorry my mistake, 15 newton कहां लगेगा, resultant force, overall force, net force, ये या रिजल्टेंट है, ठीक है। तो 15 न्यूटन राइट साइड में लगेगा क्योंकि 20 न्यूटन राइट साइड में लग रहा है, 5 न्यूटन सिर्फ अपोजिट लग रहा है, तो ये बड़ा फिगर होगा ना। तो जो 15 न्यूटन का force नेट लग रहा है, जो फाइनल निकल के आ रहा है वो राइट साइड, तो ये पत्थर आपका जब force लगाओगे तो ये पत्थर राइट साइड में मूव करता हुआ दिखाई देगा। बात समझ में आ रही है? हालांकि एक शॉर्ट वीडियो, क्योंकि मैं जब मैं एट्थ में पढ़ा रहा था तो मैंने वो वीडियो शेयर किया था रिजल्टेंट Balanced Forces का। Wait a second, why you are taking so much time? You're such a good guy. Don't do this. Pet के इंटरैक्टिव सिमुलेशंस। अब देखो यहाँ पे वही चीज है, देखो यहाँ पे मैंने रखा एक आदमी को, ठीक है, उसके बाद एक दूसरे आदमी को यहाँ पे रख दिया। अब देखो ये लेफ्ट में force लगा रहा है, ये राइट में force लगा रहा है। अब मैंने कहा गो, दोनों force लगा रहे हैं, सो force लग रहा है। क्या ये कार्ट मूव कर रहा है?
नहीं मूव कर रहा। तो इसका मतलब अगर कोई आपके सामने कोई चीज स्टेट ऑफ रेस्ट में है तो क्या जरूरी है इसके ऊपर force नहीं लग रहा है? यानी अभी आपके सामने एक चेयर रखी है, टेबल रखी है, कुछ स्क्रू लगे हुए हैं, कुछ ऑब्जेक्ट टंगे हुए हैं, पंखा टंगा हुआ है, force, यस force लग रहा है। तो कोई ऑब्जेक्ट स्टेट ऑफ रेस्ट में, इसका मतलब ये नहीं कि उसके ऊपर force नहीं लग रहा है। तो यहाँ पे जैसे एक कार्ड है, ये दोनों आदमी force लगा रहे हैं, लेकिन हो क्या रहा है, देखो हो क्या रहा है, देखो सम ऑफ Forces, जो नेट force है वो जीरो आ रहा है। क्योंकि अगर मैं देखूं तो मान लो इधर ये आदमी 10 न्यूटन लगा रहा है, इधर ये आदमी भी 10 न्यूटन लगा रहा है, दोनों अपोजिट है, 10 माइनस 10 जीरो हो गया ना। तो इसका जो रिजल्टेंट है, रिजल्टेंट जीरो आ रहा है, रिजल्टेंट जीरो आ रहा है। तो देखो क्या तुम्हें कार्ट जो पहले रेस्ट में थी अभी भी वो रेस्ट में है ना, बात समझ में आ रही है? जो पहले कार्ट रेस्ट में थी अभी भी रेस्ट में है, ठीक है। तो इसीलिए जब Forces का रिजल्टेंट जीरो आ जाए, when the resultant of all the forces acting on a body is zero, तब हम क्या बोलते हैं कि वो कैसा force है, Balanced Force। बात समझ में आ रही? जितने Forces लग रहे हैं उनका सम, उनका रिजल्टेंट जीरो आ जाए तो Balanced Force है। और जैसा कि आप देख रहे हैं कि जब Balanced Force लग रहा है तो आपको force का कोई भी इफेक्ट दिखाई नहीं दे रहा है, यानी कोई भी चेंज आपको दिख नहीं रहा है। Yes, I am coming towards it. तो यहां पे अगर हम देखें तो Balanced Forces, क्योंकि Forces तो लग रहे हैं, तो जब रिजल्टेंट जीरो तो वो Balanced Force है। तो जब बॉडी पे Balanced Forces लगेंगे तो उस बॉडी, वो जिस भी स्टेट में हो, जो उसका स्टेट हो, वो रेस्ट में है वो रेस्ट में रहेगा, वो मोशन में है वो मोशन में रहेगा। अगर उसकी स्पीड 5 मीटर पर सेकेंड है, 5 मीटर पर सेकेंड रहेगी। अगर जो उसका डायरेक्शन है वो वही रहेगा, उसका जो शेप है वो वही रहेगा। जैसे अभी यहां पे मैंने इसको ऐसे पकड़ा हुआ है, अभी इसका एक शेप है, अब मैं इसके ऊपर force लगाना चाह रहा हूं, मैंने force लगा दिया तो देखो इसका शेप चेंज हो गया, इफेक्ट दिख रहा है। लेकिन अगर ये मेरी पांचों उंगलियों को उधर से कोई खींचे और मैं भी इधर से force लगाऊं और रिजल्टेंट जीरो आए, तो ये बताओ क्या इसके शेप में कोई चेंज आएगा? मेरी उंगलियां तो वहीं की वहीं रहेगी ना।
बात समझ में आ रही? There going to be no change. Very good. तो ये पॉइंट समझ में आ गया कि जब रिजल्टेंट जीरो होगा तो उसी को Balanced Force कहते हैं। When the resultant of all the forces acting on a body is zero, तो उसको Balanced Forces कहेंगे। और जब तक Balanced Forces लगता रहेगा, there will be no effect of force that will be seen. जो सीनरी टंगी हुई है वॉल पे वो वहीं टंगी रहेगी, जो फैन ऊपर टंगा है वो वहीं टंगा रहेगा। बात समझ में आ रही? जो बेड जहां पे वो वहीं रहेगी। बेड रखी हुई इसका मतलब ये नहीं इसके ऊपर Forces वर्क नहीं कर रहे हैं, Forces जितने भी लग रहे हैं सब बैलेंस हो जाए। आई थिंक माइंड में कुछ आ रहा होगा, बात घुस रही होगी कुछ ना कुछ। No change will be seen, no effect of force will be seen when there will be a balanced force. लेकिन देखो अब क्या हुआ, देखा कार्ट रेस्ट से मोशन में आ गया। राइट साइड देखो force ज्यादा लग रहा है तो जो रिजल्टेंट force है वो राइट साइड में लग रहा है। देखो राइट माइनस लेफ्ट करके राइट साइड में लग रहा है, इसलिए कार्ट कहां मूव कर रही है वो वो अभी मैं इसको यहां करूं तो अब देखो अभी तक मैंने तीन आदमी लगा दिए तो क्या हुआ, लेफ्ट में चली गई। क्यों? क्योंकि जो force ज्यादा लग रहा था इधर इधर कम लग रहा था, जो रिजल्टेंट है वो लेफ्ट में आ। तो यहां से क्या पता चल रहा है कि when the resultant is not zero, resultant force is not zero, then that those forces will be called as what? Unbalanced. Means when the resultant of all the forces acting on a body is not zero, it will be considered as unbalanced forces. और जब Unbalanced Force होगा तभी आपको इफेक्ट दिखाई देगा। रेस्ट से मोशन में आएगा बॉडी, मोशन से रेस्ट में आएगा बॉडी। बात समझ में आ रही है? स्पीड में चेंज होगा, डायरेक्शन में चेंज होगा, शेप में चेंज होगा। ये जितना कुछ होगा वो तभी होगा when the forces acting on a body is unbalanced. Connection समझ में आ गया? नहीं तो अगर एक बॉडी है वो भाई अगर रेस्ट से मोशन ही में आएगी, अगर वो मोशन में है तो वो उसी दौरान रेस्ट में कैसे रह सकती है?
नहीं बेटा, net force and unbalanced force नहीं, नेट force तो रिजल्टेंट है ना, आउटकम। जैसे 10 माइनस 4 हम 6 कह रहे हैं, तो ये जो आउटकम है ये नेट force है। Net force unbalanced force same नहीं है। बात समझ में आ रही है? हाँ, काब आपका क्वेश्चन का भाई, एक चीज रेस्ट से मोशन में आई है तो ड्यूरिंग दैट मोशन वो उसी वक्त रेस्ट में कैसे रह सकती है? हाँ, मोशन में है, रेस्ट से मोशन में आ गई। जैसे अभी ये कवर यहां रेस्ट में रखा है, ठीक है, result zero in resultant, तो the zero in resultant balance is net force. बेटा नेट force दोनों में है, बात को समझिए। यहां पे हम 10 माइनस 10 कर दे रहे हैं, तो ये जो रिजल्ट है, नेट force हम किसको बोल रहे हैं, ये जो दोनों Forces का सम होके जो रिजल्ट आ रहा है, ये जो जीरो न्यूटन आ रहा है, ये जो दोनों Forces का रिजल्ट 6 न्यूटन आ रहा है, ये जो रिजल्ट है वही रिजल्टेंट force है, वही नेट force है। तो अगर ये जीरो है तो वो, अगर नेट force जीरो है तो वो balance, net force balance force नहीं है। अगर रिजल्टेंट जीरो है तो उन Forces को जो उस बॉडी में लग रहे हैं वो Balanced Forces है ना, क्योंकि एक दूसरे को बैलेंस कर रहे हैं। और वही रिजल्टेंट अगर जो लग रहे हैं वो जीरो नहीं दे रहे हैं, तो जितने Forces उस बॉडी पे लग रहे हैं वो अनबैलेंस्ड हैं, क्योंकि एक दूसरे को बैलेंस नहीं कर पा रहे वो, क्योंकि उसका रिजल्टेंट जीरो नहीं आ रहा है। तो हम यहां पे नेट या रिजल्टेंट force को बैलेंस अनबैलेंस नहीं बोल रहे, जो Forces लग रहे हैं उस बॉडी पे, जैसे यहां पे ये force लग रहा है, ये force लग रहा है, ये force लग रहा है, तो ये Forces जो काम कर रहे हैं इस वक्त जिसका रिजल्टेंट 15 न्यूटन आ रहा है, तो ये जो Forces लग रहे हैं ये अनबैलेंस्ड हैं, क्योंकि इसका रिजल्टेंट 15 न्यूटन आ रहा है, जीरो नहीं आ रहा है। बात समझ में आ गई? ठीक है। अब जैसे मान लो एक टेबल है, उसके ऊपर एक किताब रखी हुई है, ठीक है, अब ये रखी हुई है, तो जब ये सिर्फ रखी हुई है तो अभी भी इसके ऊपर force लग रहा है, एक इसका वेट जो नीचे लग रहा है और फिर अपोजिट इसके रिएक्शन।
यानी जो बुक इस पे force लगा रहा है तो टेबल पे, टेबल इसके ऊपर force लगा रहा है। तो अगर कोई चीज रखी भी हो या खाली तब भी उसके ऊपर force काम कर रहे हैं। इस वक्त ये बुक यहीं की यहीं है, कोई चेंज नहीं दिख रहा, तो इस वजह से ये Forces बैलेंस्ड है। अब यही रखी हुई है, अब आपने इसको पकड़ा, एक रस्सी से बांधा और ऊपर खींचना शुरू कर दिया, अब एक्सटर्नल एक force आपने लगा दिया, अब ये अनबैलेंस्ड हो जाएंगे Forces, तो आपको बुक उठती हुई दिखाई देगी। बात समझ में आ रही है? एनी मोर डाउट और क्वेश्चन? क्योंकि ये चीजें माइंड में इसलिए रखना क्योंकि आगे के टॉपिक्स इससे कनेक्टेड होंगे, ठीक है। तो बैलेंस्ड और Unbalanced Forces का यही है कि जब अगर Forces का इफेक्ट दिख रहा है तो इसका मतलब Unbalanced Force वर्कआउट कर रहा है, अदरवाइज, अदरवाइज Forces लगेगा लेकिन यहां पे इफेक्ट आपको कोई भी दिखाई नहीं देगा अगर Balanced Force है। अब आते हैं नेक्स्ट, Galileo's Observation. और वहीं से फिर न्यूटन ने, न्यूटन लॉज जो आप पढ़ेंगे यही है ना, first law, second law, third law, ठीक है। तो Galileo's Observation से ही वो चीज उसके कंक्लूजन से ही निकल के आई है और वही चीज इंपॉर्टेंट है जिसको समझना जरूरी है। तो गैलीलियो ने क्या ऑब्जर्वेशन किया, मतलब उसने क्या एक्सपेरिमेंट किया, उसने एक बॉल लिया, ठीक है, और एक प्लेन लिया, the plane surface, उसको एक ग्राउंड पे रखा। अब दूसरा प्लेन सरफेस लिया और यहां से बॉल रोल आउट किया यहां से। तो उसने जब देखा, जब बॉल को छोड़ा, अभी तो स्टेट ऑफ रेस्ट में, लेकिन जैसे ही बॉल को छोड़ा तो मोशन में आए, तो बॉल ने जाके सेम हाइट अटेन की। नेक्स्ट, अब उसने इस प्लैंक को और टेढ़ा किया, ठीक है, फिर उसने बॉल को छोड़ा तो बॉल ने जाके फिर हाइट सेम अटेन की, जो हाइट थी यहाँ पे एच, वही इसने यहाँ पे फिर अटेन की एच, वही यहाँ पे अटेन की एच। उसने क्या किया, फिर इसको और नीचे ले आया, फिर सेम एक्सपेरिमेंट किया तो उसने ये देखा कि बॉल और दूर तक गई, क्योंकि देखो जैसे जैसे नीचे ला रहे हो तो अगर सेम हाइट अटेन कर रही है तो ये देखो डिस्टेंस ज्यादा हो रहा है ना, देखो यहां से लेकर यहां तक देखो, फिर यहां से लेकर यहां तक देखो, फिर यहां से लेकर यहां तक देखो, यानी और उसको जगह मिल रही है ट्रेवल करने के लिए। उसके बाद उसने फिर और इसको टेढ़ा किया, क्या देखा, बॉल ट्रेवल की यहां तक सेम हाइट अटेन किया उसने। और उसके बाद फाइनली जब ग्राउंड पे ले आया, ठीक है, तो क्या हुआ, ये बॉल ट्रेवल करती चली गई, ये जो मार्बल बॉल थी वो कंटिन्यू ट्रेवल करती चली गई। बात समझ में आई? यानी जब बॉल को छोड़ा तो वो कंटिन्यू ट्रेवल करती गई। तो यहां से उसने कंक्लूजन निकाला, क्या निकाला कि ये जो बॉल अभी क्या थी, रेस्ट में थी, लेकिन जैसे ही छोड़ा फौरन ये मूव करना शुरू कर दी। तो उसने कहा कि एन एक्सटर्नल अनबैलेंस, या exactly an external unbalanced force is required to initiate the motion. उसने क्या बोला, उसका कंक्लूजन क्या था, उसका कंक्लूजन यही था कि एन एक्सटर्नल Unbalanced Force, अब देखो अभी हमने देखा कि Unbalanced Force ही इफेक्ट प्रोड्यूस करता है, तो external unbalanced force is required to initiate the motion. Ball को मूव कराने के लिए, yes what happened, yes Moimin, अच्छा ठीक है, तो an external unbalanced force is required to initiate the motion. उसका कंक्लूजन यही था कि अगर मोशन को स्टार्ट करना है तो इसके लिए हमें क्या चाहिए, एक एक्सटर्नल Unbalanced Force. लेकिन जब वो यहां बॉल पहुंची और फिर ग्राउंड लेवल पे आए तो देखा बॉल कंटिन्यू मूव करती चली गई। Okay, but no unbalanced net force. अब देखो क्या बोल रहा है, unbalanced net force is needed to continue the, to sustain the uniform motion.
यानी जब ये बॉल यहाँ पे आई और सीधा ट्रेवल करती चली जा रही है, तो इस बॉल को इस मोशन में रखने के लिए कोई एक्सटर्नल Unbalanced नेट force की जरूरत नहीं है। मतलब that is objects move with a constant speed along a straight line when no force acts on them. No force means net force is zero. Okay, means objects move with constant, with constant speed along a straight line when no force acts on them. When no force acts on them. तो सीधा सीधा इस पूरे पैरा का मतलब यही है कि जब आपको इफेक्ट ऑफ मोशन या इफेक्ट ऑफ force चाहिए तो आपको क्या चाहिए, एक एक्सटर्नल Unbalanced Force चाहिए। और जब वो इफेक्ट पड़ जाएगा तो अब उसी स्टेट में देखो, ये बॉडी मोशन में थी, ये बॉल मोशन में थी, मोशन में ही रहा, तो उसको मोशन में कॉन्टिन्यूअस सस्टेन कराने के लिए, रखने के लिए उसको अब कोई नेट force जो कि अनबैलेंस है उसकी कोई जरूरत नहीं है, वो चलता जाएगा। हाँ, जहाँ Unbalanced Force आगे लगेगा फौरन वो मोशन से रेस्ट में आ जाएगा। बात समझ में आ रही है? यानी जो बॉल मूव कर रही है, तो इसीलिए जब एक क्रिकेट बॉल होती है वो घास में मूव करती है तो वो थोड़ी देर बाद क्यों रुक जा रही है? क्योंकि ये बॉल जब मूव कर रही है तो अपोजिट उसके फ्रिक्शन पड़ रहा है, और इस फ्रिक्शन जो घास से मिल रहा है, जो ग्रास से मिल रहा है बेसिकली, तो ये फ्रिक्शन क्या कर रहा है, ये जो नेट force है उसको क्या कर दे रहा है, अनबैलेंस्ड, तो जिसकी वजह से वो जो बॉल है वो मोशन में वो रुक जाती है। लेकिन अगर इस पे कोई भी एक्सटर्नल Unbalanced Force ना पड़े तो ये बॉल इनफाइनाइट चलती चली जाएगी, रुकेगी ही नहीं। बात समझ में आ गई? Galileo's Observation समझ में आया? यस मोहिमन।
Mohammad, are you there? I think disconnect हो गए। यस का आगे बढ़ा जाए अब। Okay, now coming to Newton's laws of motion. अरे आ गए, मैंने कहा वो चीज समझ में आ गई। हाँ मुझे पता है आप डिस्कनेक्ट हो गए, मैं उस वक्त पूछ रहा था, गालिबन आप उसी पीरियड में डिस्कनेक्ट हो गए थे, वही मैं पूछ रहा था, Galileo's Observation. ठीक है, अब आते हैं Newton's Laws of Motion पे। ठीक है, तो न्यूटन ने क्या किया, जो गैलीलियो का आइडिया था, जो ऑब्जर्वेशन था, उसको फर्दर ऑब्जर्व किया और डिटेल में ऑब्जर्व किया, और then he formulated three fundamental laws of the motion of the objects, which is known as now Newton's laws of motion. तो वन बाय वन हम पढ़ेंगे। ठीक है, तो पहले पढ़ते हैं first Newton's first law of motion. Newton's first law of motion. ठीक है, देखो जो न्यूटन का फर्स्ट लॉ है, इट डिफाइंस force. ये force को बेसिकली डिफाइन करता है। अब इसको देखते जाना, इसको खुद से भी ऑब्जर्व करते जाना कि हो क्या रहा है। जो न्यूटन के फर्स्ट लॉ है वो force को एक्चुअली डिफाइन करता है। ठीक है, और ये सारे लॉज जैसे मैंने बताया न्यूटन ने गैलीलियोस के ऑब्जर्वेशन से उसे फर्दर रिसर्च करके फिर ये सारे तीनों जो लॉज हैं वो तैयार किया उसने। ठीक है, तो according to first law of motion, Newton's first law of motion, a body obviously करना ही पड़ेगा। ठीक है, a body at rest will remain at rest Okay, a body at rest or to be in a state of rest will remain in rest, or a body with uniform motion along a straight line, okay, will be in motion until and unless an external, अब देखो जो मैंने आपको एग्जाम्पल बैलेंस अनबैलेंस के बोला है वो दिमाग में रखो, जो अभी Galileo's का ऑब्जर्वेशन निकाला है वो दिमाग में रखो, और इस लॉ को देखो। Until and unless ex-, an external unbalanced force acts on it. एकदम सीधे सीधे लफ्जों में यह है कि एक बॉडी जो रेस्ट में है वो रेस्ट में रहेगी, एक बॉडी जो मूव कर रही है वो मूव करती रहेगी, एक बॉडी का जो डायरेक्शन है, मतलब मैं और इसको एलेबरेट कर रहा हूं कि जो डायरेक्शन है वो डायरेक्शन वही रहेगा, जो शेप है वो शेप वही रहेगा, जो स्पीड है वो स्पीड वही रहेगी, जब तक कि, जब तक कि उसके ऊपर कोई एक्सटर्नल Unbalanced Force ना लगे। बात समझ में आ रही है? क्योंकि हमने देखा ना कि जो इफेक्ट ऑफ force है वो तभी नजर आएगा जब Unbalanced Force लगेगा। और Galileo's Observation से भी यही पता चला कि जो बॉल है वो मूव करती चली जा रही है। क्यों? क्योंकि उसके ऊपर कोई एक्सटर्नल Unbalanced Force नहीं लग रहा, और जब एक्सटर्नल Unbalanced Force नहीं लग रहा है तो वो मोशन में है तो वो मोशन में ही रहेगी। यानी एक ऑब्जेक्ट रेस्ट में है वो रेस्ट में रहेगा, एक ऑब्जेक्ट मोशन में है तो मोशन में रहेगा। कब तक? जब तक कि उसके ऊपर कोई एक्सटर्नल Unbalanced Force ना लग रहा हो। अभी आपके सामने कोई एक चेयर पड़ी हुई है, तो वो चेयर स्टेट ऑफ रेस्ट में है, एक घंटे बाद भी स्टेट ऑफ रेस्ट में रहेगी। कब तक? जब तक कि उसके ऊपर कोई एक्सटर्नल बाहर से Unbalanced Force ना लगे, वो देखो वहीं पर रहेगी। लेकिन जैसे ही आपको कोई आए, भाई बहन, फादर मदर, कोई भी आए और उसने उसको पकड़ा और एक एक्सटर्नल Unbalanced Force लगा दिया, आप देखो उस कुर्सी की पोजीशन चेंज हो जाएगी, उठा के वो कहीं और ले जाएंगे उसको। बात समझ में आ रही है? तो न्यूटन फर्स्ट लॉ को आप कनेक्ट कर पा रहे हो Galileo's Observation से।
हाँ भाई जल्दी जल्दी बताओ। और न्यूटन फर्स्ट लॉ को force की डेफिनेशन से कनेक्ट कर पा रहे हो? भाई force क्या था? एक पुश या पुल जो स्टेट ऑफ बॉडी को चेंज करे, यानी रेस्ट से मोशन में लाए, मोशन से रेस्ट में लाए, स्पीड चेंज करे, डायरेक्शन चेंज करे, शेप चेंज करे। तो वही है देखो कि जब तक कि एक एक्सटर्नल Unbalanced Force नहीं लगेगा तब तक उसका स्टेट, उसके डायरेक्शन, उसका मोशन, रेस्ट सब कुछ वैसे ही रहे। ठीक है, यहां तक कोई डाउट है तो पूछ सकते हो। यस काब, मोहिमिन, हाँ बताइए, कोई क्वेश्चन हो तो बताइए। मोहिमिन, अच्छा, मोहिमिन I think he again got disconnected. ठीक है, अब आते हैं, आगे बढ़ते हैं। नहीं नहीं, मुझे आया था मैसेज 447, 547। वो कभी कभी यस होता है ना तो वो, वो ऐसा लगता है सेम है। ठीक है, अब आगे बढ़ते हैं। अब नेक्स्ट जो हमें पढ़ना है, न्यूटन फर्स्ट लॉ समझ में आ गया। A body at rest will be at rest, a body in motion will be in motion until and unless an external unbalanced force is applied on it. ठीक है, अब आते हैं नेक्स्ट टॉपिक पे, that is inertia and mass.
Inertia and mass, ठीक है। अब देखो यहां पे अगर हम बात करें कि अभी अभी जो हमने सीखा वो क्या सीखा कि एक बॉडी है, अगर उसके ऊपर एक्सटर्नल Unbalanced Force नहीं लग रहा है तो वो रेस्ट में है तो रेस्ट में ही रहेगी, वो कुर्सी जो वहां है वहीं रहेगी, जो बेड जहां पे है वो वहीं रहेगी, जो लैपटॉप जहां पे है वो वहीं रहेगी, जो फैन जहां पे वहीं रहेगा, ठीक है, यही मतलब हुआ ना। तो एक दूसरा नजरिया हम ये देख सकते हैं कि चलो एक्सटर्नल Unbalanced Force नहीं लग रहा है तो ये जो बॉडी है क्या वो खुद अपने स्टेट को चेंज कर पा रही है? यानी कुर्सी रखी हुई है तो कह रही चलो मुझे एक्सटर्नल force नहीं मिल रहा, चलो घूमने चलते हैं, आज खुद का force लगा लेते हैं, बाकी कल देखा जाएगा, ऐसा कुछ करते हैं। यानी ये चेयर जो है खुद लगाए, अच्छा खुद लगा सकती है, चेयर मूव करना शुरू कर दे, बेड इधर उधर मूव करना शुरू कर दे, नहीं, खुद से नहीं कर सकती। यही मतलब हुआ ना कि the body can not change its state on its own, यानी खुद से अपने स्टेट को नहीं चेंज कर रही। ये तो बात एक, एक पार्ट है कि जब तक ये एक्सटर्नल Unbalanced Force नहीं लगेगा तो वो स्टेट ऑफ रेस्ट या मोशन नहीं चेंज होगा। ये बात समझ में आ गई। इसको हम दूसरे नजरिए से देख रहे हैं, ठीक है, कि वो जो ऑब्जेक्ट है, जैसे ये बेड है, अगर इसके ऊपर कोई एक्सटर्नल Unbalanced Force नहीं लगेगा तो ये बेड यहीं रहेगी या इसकी पोजीशन चेंज हो जाएगी? एक साल बाद कहां मिलेगी ये? Provided all conditions are same. अब ये नहीं कि अर्थक्वेक आ गया, सेम प्लेस, दो साल बाद वहीं। तो इसका मतलब ये हो गया कि ये बॉडी खुद से अपने स्टेट को चेंज नहीं कर सकती। अगर रेस्ट में है तो रेस्ट में रहेगी, मोशन में है तो मोशन में रहेगी। हम ये भी कह सकते हैं कि ये रेस्ट में क्यों है, क्योंकि ये मोशन में जाने ही नहीं चाह रही है। बात समझ में आ रही? It is resisting a change in their state, वो रेजिस्ट कर रही। जैसे आप यहां बैठे हो, आप कहोगे नहीं भैया मुझे तो अपना ये गेम खेलना, ठीक है, वो एम एन के एम, हाँ फाइनली, हाँ आज रिजल्ट भी अजीजिया का बहुत अच्छा आया है अल्हम्दुलिल्लाह, सारे स्टूडेंट्स पास हैं और कुछ स्टूडेंट ने तो बहुत आउटस्टैंडिंग परफॉर्मेंस दिया है और मैं सबके रिजल्ट का वेट कर रहा हूँ, इंशाल्लाह उसको शेयर भी करेंगे और देखते हैं सारे रिजल्ट्स में कि इस साल का प्राइड ऑफ अजीजिया कौन बनता है, क्योंकि प्राइड ऑफ अजीजिया उसी को अवार्ड मिलता है जिसके अजीजिया में क्लास टेंथ में सबसे हाईएस्ट मार्क्स बोर्ड्स में होते हैं। अच्छा है, 95% है, 94% है, 90% है, 92% है, बहुत अच्छे अच्छे स्कोर आए हैं। ठीक है, तो इसीलिए आज मैं बहुत, बहुत एक्साइटेड भी हूँ। शीजान, शीजान गॉट 83%, ओके अच्छे हैं, लेकिन उसको कहो रिजल्ट शेयर के मैं देखूँ कहाँ कम पड़ रहे हैं ओवरऑल। उसे कहिएगा मुझे शेयर करे रिजल्ट, उसने अभी तक शेयर नहीं किया। ठीक है, तो ये जो Inertia है, वही मैं बात कर रहा था कि यहाँ पे जो बॉडी है अगर उसके ऊपर एक्सटर्नल force नहीं लग रहा है तो वो भी अनबैलेंस, मतलब एक्सटर्नल अनबैलेंस बोलना जरूरी है क्योंकि एक्सटर्नल Balanced Force भी लगता है। एक्सटर्नल अनबैलेंस तो वो बॉडी वहीं की वही है, वो चेंज नहीं कर रही है, खुद से नहीं चेंज कर रही है अपने आप को, रेजिस्ट कर रही है, यानी जो उसका स्टेट है रेस्ट का उसको रेजिस्ट कर रही है। जैसे आपको बैठा दिया और बहुत अच्छा शो आ रहा है, आप जो है अपना मनपसंद बर्गर कोल्ड ड्रिंक वोल्ड ड्रिंक लेके बैठे हुए हैं, आपके दोस्त के चलो यार बाहर घूम के आते हैं, आप कह नहीं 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 नहीं, वो आपका हाथ पकड़ के खींच रहे हैं, आप कह रहे हैं नहीं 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 नहीं, अब खींच रहे हैं, नहीं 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 भाई मैच आ रहा बड़ा जबरदस्त, मुझे ये देखना है, तो आपको खींचे जा रहे हैं और आप नहीं नहीं नहीं, आप रेजिस्ट कर रहे हो। बात समझ में आ रही? तो जब आप रेजिस्ट करोगे तो आप रेस्ट में हैं तो रेस्ट ही में रहोगे ना। और मान लीजिए आप मूव कर रहे हैं, कार से ट्रेवल कर रहे हैं, ठीक है, और बाहर से बहुत सारे शॉप्स लगे हुए, सब आपको आवाज है आ जाओ आ जाओ, यहाँ पे बहुत अच्छा आम है, आ जाओ आ जाओ, यहाँ पे बहुत अच्छे गैजेट्स मौजूद है, आ जाओ आ जाओ, कॉल हो रहा है, लेकिन आप रेजिस्ट करो नहीं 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 मुझे नहीं चाहिए, तो आपकी कार चलती रहेगी। मतलब आप जब रेजिस्ट कर रहे हो तो आपको जो मोशन स्टेट है वो मोशन में ही रहेगा ना। तो सिमिलरली इसको कनेक्ट करो, ये जो प्रॉपर्टी है बॉडी की जो रेजिस्ट कर रही है कोई भी बॉडी, कि वो जो रेस्ट में है तो रेस्ट में ही रह रहा है, मोशन में है तो मोशन में ही रह रहा है, तो ये जो रेजिस्टिव प्रॉपर्टी है इसी को हम Inertia कहते हैं।
The property of the body which resist its change of state of the body, जो उसके स्टेट ऑफ चेंज, स्टेट को चेंज होने से रोके, वो रेजिस्ट करे, it is internal property of the body. जैसे एक बड़ा बक्सा है, आप उसको धक्का दे रहे हो, तो आपने जरा सा force लगाया, वो मूव करना शुरू कर देगा, मतलब चल पड़ा, अरे भाई धक्का मिल गया अब चलो, force लग गया चलो, ऐसा तो नहीं करेगा ना। आप देखो, आप उसमें लगाओगे, पता चला 500 किलो का लगाओगे force, अरे यार ये मूव ही नहीं कर रहा, अरे यार तीन चार लोग और आओ, और लगाओगे अभी भी नहीं मूव कर रहा है, तो वो क्या कर रहा है? वो अपने स्टेट को रेजिस्ट कर रहा है कि नहीं कर रहा है? वो रेस्ट में, वो रेस्ट में रहना चाह रहा है ना। तो वही प्रॉपर्टी, वो जो रेजिस्टिव प्रॉपर्टी है बॉडी की, जो उसके स्टेट को चेंज होने से रोक रही है, वो मोशन में है तो मोशन में ही रहना चाह रही है, वो रेस्ट में है तो रेस्ट में ही रहना चाह रही है, ऐसी प्रॉपर्टी को हम Inertia कहते हैं। That is called what the inertia. बात समझ में आ गई? तो Inertia क्या है? तो inertia of a body is defined as, defined as the inability, inability of the body. What is inertia? Inability of the body, the resistive property of the body, inability of the body to change by itself, यानी खुद से नहीं करना। तो वो जो इनएबिलिटी है कि वो खुद से अपने स्टेट को चेंज नहीं कर सकती, तो ये जो इतना बड़ा स्टेटमेंट हम बोल रहे हैं उसी को हम Inertia वर्ड दे देते हैं। इसलिए हम ये कहेंगे, अब इस नॉलेज के बाद हम ये बोलेंगे कि भाई कुर्सी क्यों नहीं मूव कर रही, तो आपको भाई एक्सटर्नल Unbalanced Force नहीं लग रहा, इस वजह से मूव नहीं कर रही। And the second answer will be why it's not moving because of inertia. एक बस में ट्रैवल कर रहा है, मोशन में है, वो मोशन में ही है, क्यों? आपका आंसर होगा बिकॉज ऑफ Inertia. एक बॉल का डायरेक्शन चेंज हो जाता है, क्यों? Because of inertia. So the inability of the body to change by itself its state of rest or motion is called, yeah, already मैंने तो मेंशन कर दिया, of motion.
ठीक है, इसीलिए न्यूटन फर्स्ट लॉ को हम लॉ ऑफ Inertia भी कहते हैं। आज क्विज जाएगा, के लिए रेडी रहिए। ठीक है, अब इसके बाद जो बात होगी वो कल होगी। टाइप्स ऑफ Inertia पे बात करेंगे, फिर हम लीनियर मोमेंटम की बात करेंगे। सब कुछ कनेक्टेड है। अच्छे से रिवीजन करो, अच्छे से पढ़ाई करो। जो बच्चे स्कोर करते हैं ना, ये जो 95%, 94%, 93%, 92%, 90% आ रहा है बच्चों का, ये इन्हीं की मेहनत है। मेरा तो काम है डायरेक्शन दे दिया आपको, आपको एक पाथ दे दिया, रास्ता दे दिया, चलना आपका काम है। और आपको सेव करके चलते हैं असाइनमेंट्स के थ्रू, इनके थ्रू, क्विजेस के थ्रू, डीसीडीएच के थ्रू। अब आपको एंगेज रखना अपने आप को, जितना आप रहोगे एंगेज्ड, ये वही बच्चे हैं जो कंसिस्टेंटली पूरे साल असाइनमेंट सबमिशन किया, क्विजेस दिए, डाउट आवर्स अटेंड किया, क्लासेस कंटिन्यूअसली की, ये वही स्टूडेंट है। मेहनत बाद में मिलती है, रिजल्ट उसका बाद में मिलता है। बात समझ में आ रही है? ओह, इस पे बाद में बात करेंगे, अभी छह बजने वाले हैं। E is equal to mc square. It's not a very simple relation. That is a different thing, not okay. चलो फिर अब क्लास टेन का टाइम हो रहा है। I have only two minutes left. अरे नहीं भाई, वो एनर्जी और मास का रिलेशन है। Energy, mass and light, speed of light, that is a different thing. Yeah exactly. ठीक है, तो क्विज जाएगा। सैटरडे का टाइम क्या है वो टाइम टेबल में देख लीजिए, ऑलरेडी मेंशन है सारी चीजें। ठीक है, और जैसा कि मैंने कहा टेस्ट इस मंथ नहीं होगा, संडे में डीसीडीएच होगा उसी टाइम पे जो मेंशन टाइम है। ठीक है, टेस्ट अब अगस्त से रिज्यूम करेंगे। चलिए फिर मिलते हैं। ओके then, good bye, अस्सलाम वालेकुम, टेक केयर।